माने सज़शगन नई दिल्ली में G20 शिकर समर्न के सपल आयोजन के लिए पूरे देश को बढ़ाई देते हुए मुझे बहुत खुशिये भरिये इस आयोजन की सपलता ने परतेक भारतिये को गरु से भर दिया है इसने वेश्चिक इस्तर पर देश की नेतुत की शमता को एक नया आयाम दिया है मैं इस आयोजन को आम जनों का आयोजन बना देनी की माननी प्रधानमंती जी के विजन की सराना करता हूँ भारत के सभी राज्यों और केंद्र साशित प्रदेशों के 60 शेरों में 200 से अधिक बेटके हुए जो अभूतपूर है दुनिया भर से आये 42 प्रतिनिती मंडलों के साथ जी टुन्टी नई दिल्ली लीडर समीट अपने आकार भवेता और प्रभाव में अभूतपूर था इससे विश्को भारत की विवित्ता लोगतांतिक शक्ति और प्रतिबा को देखने का अउसर मिला है भारत की जी टुन्टी की अधिश्ता समावेशी आकांशी कार उन्मुक निनायक और जन केंदित रही है जी टुन्टी नेताओं के शिकर सम्मेलन में लिएगे निन्ने परिवर्तन कारी हैं और ये आने वाले दश्कों में वेश्चिक वैस्ता को नया रूप देने में सायक होंगे मान्य प्रधानमंती जी के वीजन और मारदशन में जी टुन्टी नई दिल्ली लिडर्स समीट घोशना पत्र को सर्व सम्मती से अपनाया गया और सवेद शिल मुद्दों पर भी सबकी सम्मती बनी विश्चिस्तर पर ये स्विकार किया गया है कि भारत के नेतत एंसक्रिये प्रयासों के कारण वेश्चिक उत्तरदशिन के भीश दूरी के पाटने और पूरपश्चिन धूरवी करण को नियंतित करने में सपलता मिली है ये विश्च में भारत के उचे कद और बढ़ती प्रतिष्टा तता इस सरकार दोरा पिछले नो वर्ष्चों में किये गए कारियों को दर्शाता है मानने प्रधानमंती जी के नेतत में भारत को जो वेश्चिक सद्भावना पराथ हुए ये उसी का प्रमान है ये बात की भी सिवकरती है कि कई प्रकार के विभाजोनों से ग्रस्त विश्च में भारत शान्ती और सेयम की आवाज है भारत की अध्यक्ष्टा में ग्लोबल साउट की आवाज को जी टॉन्टी की चर्चा के केंद में लाने में महत्पुन भूमी का निवाई है अपनी अध्यक्ष्टा की शुरुआत में भारत ने जन्वरी 2023 में वायस आव दे ग्लोबल साउट शिकर संब्लन की मेजबानी की जिसमें 125 देशों के नितुत ने भाग लिया ग्लोबल साउट के देशों की प्रात्मिक्ताओं और अपेक्षाओं को जी टॉन्टी एजेंडे में शामिल किया गया शिकर संब्लन की घोष्णा में निर्धनता, उन्मुलन, जलवाय उवित, रिंड समंदी समश्याओं से निमटने, खाज्डि सुरक्षा, स्वास्त सुरक्षा, डिजिटल बुनियादी धाचे के विकास सहित, विकास सील देशों की हितों से समंदीत, विशेओं को परमुक सिवकार करने का एतियासिक निर्ने लिया गया, विश के शिशनितत को राजगाट पर राश्पिता महात्मा गांदी को सम्मान देते देखना एक अध्भूत दर्ष्ट था, उन सभी ने महात्मा गांदी द्वारा प्रति पादित, शान्ती और अइंसा के सार्भमिक विचा और वर्तवान समय में इसकी प्रासिंगता को सिवकार किया गया, माने प्रतान मंती जी ने सेवं अंतराश्टी संस्तारों में सुधार करने, उसमें समय के नुसार बदलाव लाने का पुरजोर समर्तन किया, इस विभाजित विश्व में इस्तिवता, वर्धी और विकास ये वास्तिक बवपक्षभात के लिए ये महत्पुन है, माने सुधश्गरन G20 का डश्टी कोन अर्थ केंदित नो होकर अब व्यापक रूप से मानो केंदित हो गया है, सतत विकास लक्षों को साकार करने, अंतराश्टी वित्य संस्तानों में सुधार करने, डिजिटल सार अर्जनिक बुनियादी धाचे की स्तापना करने, हरित विकास समझेतों को प्रोसाइद करने, महिलाओं के नेतुत के विकास को प्रोसाइद करने, डिजिटल स्वास्त पर वेश्चिक पहल करने, परविक्स किस्सा की भूमिका को मानिता दिये जाने जैसे विशों को प्रा अधिक सक्रे करना, विकास के लिए अधिक संसादनों की उपलबता, परियतन का विस्तार, विश इस्तर पर कारे के आउसर, मोटे अनाज के उत्पादन और उभोग के माद्यम से सुदर्ड, खाद्य सुरुक्षा, कोशल की कमी और गती शील्टा की समश्चा का समाधान करना, ग्लोबल वेल्यू चेन की मेपिंग, एमेस एमी की साहिता करना और जेव इदन के लिए प्रतिबदता शामिल है, इनका लाप पूरे देश को प्राप्त होगा। शिकर संबलन के दोरान भारत मद्य पूर यूरोप आर्थी कोरिडोर और वेश्चिक जेव इदन गडबंदन का शुभारन अत्यंत महत्पूर्ण है, इन पहलों से एक कनेक्टेट भईश की नीव रखी गई है, जिसमें आगे भी भारत की महत्पूर्ण भूमी का बनी रह प्रयावरन समर्तन के लिए लाइफ समंदी उचिस्त्रि सिधानतों को अंगिगर्ट किये जाने और जलवायू समंदी लक्षों को पूरा करने के लिए जलवायू वित और निवेश में बड़े पेमाने पर व्रधी की आउश्चिक्ता को विक्षित देशोंदारा सिकार कि जाने से इस शित में भारत का नेतुत इस्पश्च रूप से प्रदिश्चित हुआ है। भूमी समंदी पहल पर गांदी नगर रोड मेप परेटन के विशे पर गोवा रोड मेप नीली और महा साग्रिये अर्थ वैस्ता पर चन्ने उच्चिस्तरी पहल और काशी सांस्कतिक पत से आने वाले समय में विश्च का मारदशन होगा और हमारे देश गोरवामिन्त अगले मां हमारी संसत को हमारे G20 अध्यष्चता के क्रम में पारलेमेंट P20 फोरम की मेजबानी करने का सम्मान मिलेगा मैं इस प्रतिशिस सभा के प्रतेक मानिय सदर्शों से अनरोद करता हूँ कि वे लोगतंत की जन्नी भारत की भूमी पर पूरे विश्च का स्वागत करने और वसुदेव पुटम कम एक पर्थवी एक परिवार एक बुश्च के मिशन को आगे बढ़ाने में शामिर हो मुझे विश्वास है ये सभा इस एत्यासी कुपलब्दी पर माननी ये प्रधान मंती जी के नित्वत की सराना करने भारत के लोगों को उस्सा बढ़ाने और सभी संगटनों और वेक्तियों की योगदान को सराना करने में मेरा साथ देगी स्री सुनिव कुमार सिंग माननी अध्यक्च महोते मैं विश्वास अधिकार समिती का छटा प्रतिवेदन हिंदी और अंग्रेजी संस्क्रन सभापटल पर रखता हूँ धन्यवाद माननी सदर्शिगन हमारा ये संसद भोन सोतंता प्राप्ति की एत्यासी घड़ी से लेकर भारत के सविधान निर्मान की संपून परक्रिया और इसके साथ ही हमारे आधुनिक राष्ट की गोरोशारी लोकतांति यात्रा का साक्षी रहा है सतंत भारत की पर्थम लोकसभा के अध्यक्ष स्री गनेश वासुदेव मालंकरजी ने 15 मई 1952 को अपना पदगार गरंड किया था देश की स्रवच लोकतांति संस्ता के प्रथम अध्यक्ष के रूप में उन्होंने नियम समीती, विशेशा दिर समीती, कारे मंत्रना समीती, सहीत कई अन्य संसदिये समीतियों के स्तापना की और सदन के अंदर उच्चितम परंप्राओं की नीव रखी इस सदन में अभी तक मेरे पूर्व सोला मानिय सदश अध्यक्ष सदन के आसन पर विराजमान हुए और उन्हों सभी ने शेश्ट प्रंप्राओं इस्तापित किये मानिय सदश गन इस कक्ष के माध्यम से अब तक 15 मानिय प्रधानमंतियों का नेतुत प्राप्त हुआ उन्ह सभी ने अपने विचारों और कारियों से देश की दशा और दिशा ते की है मानिय सदश गन ये सदन समवाज संस्कृति का जीवन प्रतिक रहा है विविन दलों के बीच सहमति असमति के बीच पिछले 75 वर्षों में देश हित में सामुटता से निर्ने ले गए संसिदिये विचार मुष्ट की पद्वति से देश की जनता के जीवन में सामाजिक आर्थिक बदलाव के लिए कानून बनाये गए आपदा और संकट के समय सदन ने एक जुटता और प्रतिपत्ता से उसका सामना किया आज इस कक्ष में कारवाई का अंतिम दिन है हमारे देश की लोकतांती यात्रा में इस भौन का योगदान अतुलनी है आज के बाद सदन की कारवाई ने भौन में संचारित होगी हम ने भौन में नई आशाओं नई उम्मिदों के साथ प्रवेश करेंगे मुझे विश्वास है कि हमारी संसत के नई भौन में हमारा लोकतांत नई उचैयों को फ्राप्त करेगा